नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में हम आपका स्वागत करते हैं। डिजिटल की दुनिया एक समानांतर भौतिक दुनिया के समानांतर चल रही है। वहाँ पे भी अर्थव्यवस्थाएं चलने लगी हैं, वहाँ पे भी जीवन शैलियाँ चलती हैं। फेसबुक ने अपनी मुद्रा लिब्रा की पहल की है। इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं न्यूज़ क्लिक के एडिटर इन चीफ प्रबीर। तो प्रबीर, मुद्रा से हम समझते हैं कि महीने भर काम करेंगे तो हमें पैसा मिलेगा, कुछ खरीदने जाते हैं तो पैसा मिलेगा, लेकिन ये लिब्रा क्या है? ये तो बहुत ही अजीब लगता है कि भाई कैसे काम करेगा, क्या है, किस तरह से, कुछ समझ से बाहर है।
देखिए, वैसे भी आप इस तरह के मुद्रा इस्तेमाल करते हो जब आप मान लीजिए पेटीएम का इस्तेमाल करते हो, आजकल रूपी पे बहुत सारी चीज़ें चलती है, उस तरह से आप करते हो। तो ये एक तरह से ये कह सकते हैं ये भी डिजिटल करेंसी है, एक तरफ से कह सकते हैं। और ये भी है कि इसको लिब्रा को क्रिप्टो करेंसी करार दिया गया है, पर हकीकत पे क्रिप्टो करेंसी है नहीं। क्रिप्टो करेंसी का मतलब ये होता है कि उसी के पीछे किसी भी कंपनी हो या किसी भी आपका देश हो, उसका ठप्पा नहीं है और वो अपने आप को साबित कर सकता है कि ये लेजिटिमेट करेंसी है उस उसके मुताबिक। तो Bitcoin है, इस तरह से और भी क्रिप्टो करेंसीज है। तो ये कहते हैं कि इसके लिए किसी की परमिशन नहीं चाहिए, परमिशन लेस करेंसी है इस इस ट्रांजैक्शन को गारंटी करने के लिए। तो ये भी एक तरह का करेंसी है। तो डिजिटल करेंसी अलग-अलग तरह तरह से और इस वक्त हम इस्तेमाल करते हैं। कुछ लोग क्रिमिनल पर्पसेस के लिए क्रिप्टो करेंसी के इस्तेमाल करते हैं, कुछ लोग इसको एक जैसे पेंटिंग्स आप खरीद के रख देते हैं, उसमें कीमत कभी बढ़ेगी इसके लिए करते हैं, जिसको कहते हैं एसेट के रूप में इस्तेमाल करते हैं। तो इसको ये ना समझिए कि डिजिटल करेंसी फेसबुक ही पहली बार इंट्रोड्यूस करा, ऐसा नहीं है। दूसरी बात जो फेसबुक के लिब्रा करेंसी के बारे में कहेंगे कि ये क्रिप्टो करेंसी नहीं है, ये बल्कि फेसबुक की गारंटी और फेसबुक कुछ और दोस्त कंपनियां हैं जिसके ज़रिए ये आपको गारंटी की जा रही है। तो इसके पीछे फेसबुक है। एक हिसाब से आप कह सकते हैं फेसबुक भी आपको अपने आप को एक देश घोषणा करने की कोशिश कर रहा है, जिसपे आप अगर लिब्रा ख़रीदें अपने मुद्रा से तो लिब्रा आपके पास फेसबुक जमा करेगा, जो फेसबुक की दुनिया में, फेसबुक के इकोसिस्टम में आप इस्तेमाल कर सकते हो। फेसबुक कल हो सकता है अमेज़ॉन की तरह बिक्री करे, या तो फेसबुक में आप चीज़ें खरीदना चाहो आप तब उसको लिए आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो देखना पड़ेगा फेसबुक को इकोसिस्टम, इकोनॉमिक इकोसिस्टम क्या बनता है। तो ये दो तो लिब्रा के बारे में है, तो और डिजिटल करेंसी के बारे में है। ये ज़रूर दो चीज़ इसमें हमें बात करने की ज़रूरत है। ये फेसबुक का इरादा क्या है इस करेंसी से, और दूसरी बात ये है कि इसका असर दुनिया पे, फाइनेंशियल दुनिया पे ख़ास तौर पे कैसे पड़ेगा, क्योंकि मुद्रा का दो दो दोहरा चेहरा है। एक तो आप चीज़ों खरीदने के लिए आप इस्तेमाल करते हो, एक तो जो मुद्रा होती है जो आप बैंक में जमा करते हो आपकी बचत के रूप में, स्टोर ऑफ वैल्यू जिसे कहते हैं। तो आप ट्रांजैक्शन के लिए, खरीद बिक्री के लिए कर सकते हो या आप जमा कर सकते हो आपके पूंजी की तरह। तो ये दोनों पहलू जो क्या है लिब्रा क्या दोनों पहलू को फुलफिल करेगा नहीं, ये भी सोचने की बात है।
हाँ, बहुत आपने कहा कि मुद्रा की दो जो काम हैं, मुद्रा का इन्हीं सब कामों की वजह से उस पर रेगुलेशन भी किया जाता है। कुछ व्यवस्थाएँ बनाई जाती हैं कि रेगुलेशन हो, वो कुछ गलत कामों के लिए उपयोग ना हो, अर्थव्यवस्था को कुछ गलत तरीके से ना चलाने लगे। तो जब ऐसी बातों को हम करते हैं, फेसबुक फेसबुक की पूरी दुनिया पर पकड़ के सब लोग उस पर अपना चैट करते हैं, बातचीत फैलाते हैं, तब ये कैसे रेगुलेट होगा, इसको रेगुलेशन करने वाली चीज़ें?
देखिए, हम हमेशा मानते आए हैं कि मुद्रा के ऊपर रेगुलेशन इसलिए होना चाहिए, पहले तो इसका इनकम टैक्स होता है, ठीक है ना। तो लोग अगर इस पे कमाते हैं पैसे तो कहीं ना कहीं इसकी एक खबरदारी होती है, उसकी एक निगरानी होती है कितना पैसा आपने कमाया और वो पैसा का टैक्स आपने जमा किया गया है। तो इसीलिए हर ट्रांजैक्शन पे, क्योंकि उसका टैक्स सिस्टम से जुड़ा हुआ है, एक निगरानी सरकारों की रहती है और एक रेगुलेटरी बर्डन रहता है। जो इस मुद्रा की ट्रांजैक्शन को रजिस्टर करते हैं उनका रेगुलेटरी बर्डन ये है कि वो खबर आप सरकार को दें और उसके बाद आप जिससे पैसा कमा रहे हैं उसका भी एक खबरदारी होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने एक दिन, जिसे कहते गणेश उलट के अपनी दुकान बंद कर दिया, सबका पैसा लेके आप भाग गए, <laughs> क्योंकि बैंकों में पहले यही हुआ करता था।
हम्म हम्म यही हुआ करता था।
तो इसीलिए एक उस पर भी निगरानी रखने की ज़रूरत है, जो ख़ास तौर से जो बचत के लिए जो पैसा जमा करते हैं, जिसके आधार पे बैंक चलती है। ये नहीं कि बैंक का काम यह है आपको आपका बचत वहाँ पर अपने वॉल्ट में रखे, उसका काम है कि पैसा दूसरों को उधार दे। तो इसके ऊपर एक निगरानी सरकारी तौर से या फाइनेंशियल जो सेंट्रल बैंक है इनकी रहती है, और इसीलिए सेंट्रल बैंक की एक निगाह हमेशा इन जितने भी कंपनियां हैं जिसे फाइनेंशियल कंपनी कहते हैं उस पर एक निगरानी अलग अलग तरीके से निगरानी रहती है। तो यह बात यह है कि फेसबुक कह रहे हैं कि किसी देश की निगरानी इस पर नहीं होगा। हम जो जो लोग जिनके बैंक अकाउंट नहीं है, एक्सक्लूडेड है, उनको हम इंक्लूड करेंगे क्योंकि वो फेसबुक के मेंबर है। अभी फेसबुक का मेरे ख्याल से करीब दो बिलियन से ऊपर लोग फेसबुक के मेंबर्स हैं, तो दो बिलियन लोगों के लिए बैंक वगैरह कोई चीज़ नहीं चाहिए, सिर्फ फेसबुक ही काफ़ी है। तो सवाल इसका दो दो सवाल इस पे आता है। एक तो सवाल ये है कि फेसबुक क्या सब सचमुच सब देशों के कानून के बाहर है खुद? हम्म। सवाल यह है कि ये नहीं है, क्योंकि फेसबुक एक अमेरिकी कंपनी है। इसका मतलब फेसबुक पे अगर आपका पैसा जमा हो और अगर कोई भी देश में उस पर कोई बंदिश नहीं होगा, अमेरिकन बंदिश ही सिर्फ रहेगा। इसका मतलब फेसबुक अपना एम्पायर, फाइनेंशियल एम्पायर जितना बढ़ाएगा उसके दायरे अमेरिकन एम्पायर का भी बढ़ोतरी होगी। तो ये कहना फेसबुक किसी किसी देश और किसी सेंट्रल बैंक से जुड़ा हुआ नहीं है, गलत होगा। ये बल्कि जुड़ा होगा अमेरिकन निगरानी के तर, अंदर वो होगा और फेसबुक का लीगल जो भी चीज़ें हैं वो अमेरिका से पालित होगी। आपने देखा है अभी गूगल पर कैसे अमेरिकी सरकार ने बंदिश लगाया तो इमीडिएटली उस हुआवे को उसने कहा कि हम आपको और कोई सॉफ्टवेयर नहीं देंगे, गूगल प्ले स्टोर पे आपका कोई चीज़ नहीं रह सकता है। और इस तरह से और भी चीज़ें वहाँ से वो बहिष्कृत हुआवे को कर दिया। इसका मतलब अमरीकी कानून जो है गूगल पर लागू है और इस तरह से अमरीकी कानून जो है फेसबुक पर भी लागू होगा। तो सिर्फ दूसरे देशों के कानून नहीं लागू होगा, सिर्फ अमरीकी कानून लागू होगा, ये इसका मकसद निकलता है। इस पे आप इस ये मत समझिए कि कोई मनगढ़ंत कहानी बता रहा हूँ। ये IRAN के साथ पहले हो चुका है कि IRAN पर सैंक्शंस जब लगा था तो उसका पैसा जो अमरीकी बैंक में जमा था, जो कि बाहर के ब्रांचों में, ये नहीं कि ये अमेरिकन अमेरिकन ब्रांचेस में जमा था, यूरोप के या दूसरे देशों के ब्रांच में जमा था, क्योंकि अमरी जो IRAN की जो लेन देन चलता था इन कंपनियों के ब्रांचेस के ज़रिए चलता था, तो वहाँ पर इनका सब पैसा जब्त कर लिया गया था। और ये उन्नीस सेवेंटी नाइन की बात मैं कह रहा हूँ, तभी भी जो जिमी कार्टर ने जो उसका घोषणा था उसमें ये था न कि सिर्फ अमेरिका में IRAN की जो प्रॉपर्टी हो, IRAN के जो पैसा हो वो भी जब्त कर वो जब्त कर लिया जाएगा, बल्कि कोई भी अमेरिकन ब्रांच में अगर IRAN का पैसा है तो वो भी जब्त कर कर लिया जाएगा, ये घोषणा था। और वाकई उन्होंने ये किया था। इसके लिए इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में अभी भी केसेस चल रहे हैं इस बात पे। तो ये कितने पहले की घटना सोच लीजिए। तो अमेरिका अमेरिकी कानून हर अमरीकी कंपनियों पे लागू है, इस पे कोई बहस की बात नहीं है, ये साबित बहुत पहले ही हो चुका है।
सर, हम सुनते हैं खबरों में कि फाइनेंशियल क्राइसिस हो गया, बैंकिंग क्राइसिस हो गया, अर्थव्यवस्था चमरा रही चरमरा रही है, और वैसी स्थिति में एक पैरेलल डिजिटल दुनिया में ऐसी चीज़ें आती हैं जिस पर केवल एक ही देश का रेगुलेशन होता है, तब ये कैसी दुनिया की पूरी अर्थव्यवस्था का एक हम लोग कल्पना कर सकते हैं अगर ऐसी स्थिति होती हो तो?
खैर अभी तो dollar के ज़रिए दुनिया की ज़्यादातर लेन देन चल रही है और ये भी dollar जो है आपकी क्योंकि तेल से जुड़ा हुआ है तेल सब देश को चाहिए तो dollar एक तरह से इंटरनेशनल करेंसी का नींव बना हुआ है। इस पे देख सकते IRAN के सैंक्शन हो रशिया की सैंक्शन हो चीन की सैंक्शंस हो इन सब देख इन सब चीज़ों को देखते हुए अब दुनिया में सोच तो है कैसे अलग तरीके से हम अपना लेन देन कर सक कर सकते हैं dollar के ज़रिए ना जाए क्योंकि अमेरिका के कानूनन अमेरिका के पास एक हथियार उन्होंने बना लिया है कोई भी अगर dollar करेंसी मेंशन होगा किसी भी कॉन्ट्रैक्ट में तो अमरीकी कानून लागू होगा। तो ये जो एक उन्होंने dollar का हेजमनी कह सकते हैं कानूनी तौर से अमेरिका कानून का है हेजमनी भी बना लिया है ये दबा के सोचने वाली बात है क्योंकि इसके ज़रिए उन्होंने एल्स्टॉम जो फ्रांस फ्रेंच कंपनी है इंडोनेशिया में कुछ कर रहे थे उस पर उन्होंने मेरे ख्याल से 700 मिलियन dollar से भी ज़्यादा फाइन लगा दिया था। मुझे मैं एक चीज़ और इस पे जाना चाहूँगा कि आप जो डिजिटल दुनिया की बात कर रहे हैं कि फेसबुक कर क्यों रहा है ये चीज़? फेसबुक पर क्या ज़रूरत पड़ा लिब्रा निकालने की?
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल हाँ। हम्म हम्म।
तो मैं ये भी आपको बताना चाहूँगा कि लिब्रा का दो पहलू है। एक तो है वो कह रहे हैं कि फेसबुक के अंदर की दुनिया में लिब्रा चलेगी। पर ये नहीं बता रहे हैं कि लिब्रा के लिए हम और आपको क्या करना पड़ेगा? अगर हम लिब्रा इस्तेमाल करना चाहते हैं हमें लिब्रा खरीदना पड़ेगा। इसको जैसे डिजिटल वॉलेट कहते हैं हम चाहे वो पेटीएम हो चाहे मैंने जो ज़िक्र किया था दूसरे ऐसे वॉलेट्स है तो वॉलेट में हमें पैसा जमा करना पड़ेगा। अब ये जो पैसा जमा होगा उस पर कोई इंटरेस्ट आपको और हमें नहीं मिलेगा। तो वो अभी फेसबुक के पास मेरे ख्याल से 40 बिलियन dollar के रिजर्व है। तो ये रिजर्व अप हमारे जो पैसे होंगे उस वॉलेट भी उस रिजर्व में जमा हो जाएगा एक हिसाब से। तो हम फेसबुक को का जो पैसा रिजर्व के तौर पे उनके पास है वो हम बढ़ाएँगे अपने पैसा वहाँ जमा करके। और दूसरी बात है कि ये पैसा वैसे जमा नहीं रहता। ये पैसा भी फेसबुक इन्वेस्ट करता है अपने रिसर्च पे अपने कामों में दूसरे शेयर्स खरीदने में दूसरे कंपनियाँ खरीदने में। तो एक तो उनका एक बहुत बढ़ोतरी हम करने को मदद कर रहे हैं। तो एक तो इसका एक पहलू ये भी है। और दूसरा पहलू ये है कि जो फाइनेंशियल दुनिया में अगर फेसबुक आना चाहता है तो हम हमारे पैसे दे के दुनिया के जो फेसबुक के मेंबर्स हैं वो पैसा दे के उसको मदद करेगी। तो एक फेसबुक के पास फाइनेंशियल दुनिया में प्रवेश करने के लिए ना तो कोई रेगुलेटरी बंदिश होगा अमेरिकी कानून के अलावा और उसके पास हम बल्कि उनको पैसा देंगे ये काम करने के लिए। एक दोहरी सुविधा कह सकते हैं फेसबुक को मिलेगा। और मेरे ख्याल से अमेरिकन सरकार इसीलिए फेसबुक को इस बात पे रेगुलेट नहीं करेगा बल्कि ये बढ़ाने देगा। नहीं अगर अमेरिकी जनता को इस पर कोई आ, सवाल उठे वहाँ पर कोई राजनीतिक सवाल उठे अभी उठ रहा है कि फेसबुक को रेगुलेट करना चाहिए फेसबुक बहुत पावरफुल हो गया गूगल फेसबुक अमेज़न को तोड़ देना चाहिए ये रेगुलेटरी बातें आ रही है। अगर ये आता है तो अलग बात है नहीं तो अमेरिकन सरकार की भी स्वार्थ ये है कि dollar के साथ साथ फेसबुक के लिब्रा से भी वो दुनिया की फाइनेंशियल दुनिया उस पर एक कब्जा रखे।
अंतिम सवाल आपसे, फेसबुक के खतरों के बारे में जब भी बात करते हैं तो प्राइवेसी का मसला चला आता है, प्रोफाइलिंग का मसला चला आता है। वो चुनाव में हमने सारी चीज़ों को भी देखा भी था और उसके बाद पैरेलल हम देख रहे हैं कि फिनेंशियल दुनिया में भी उनका प्रवेश हो रहा है और वो पीछे से ये दिखता है कि कुछ चुनिंदा कंपनियाँ मिलकर के पूरी दुनिया को इस तरीके से बनाने वाली हैं। ये पूरा लेकर के आपका क्या कहता है इस पूरी चीज़ों को लेकर?
इस पे तो खैर और एक दिन विशद रूप से बात करनी पड़ेगी पर एक छोटा सा सवाल जो दूसरे लोगों ने रखा है हाँ, हाँ। कि फाइनेंशियल कंपनियों की एक प्राइवेसी अपने ख़रीदारों जो इस्तेमाल करते हैं उनकी सर्विसेज उनके लिए होनी चाहिए। क्योंकि सरकार को वो चीज़ें बताते हैं वो तो ठीक है जायज़ है पर वही चीज़ अगर वो खुद इस्तेमाल करे अपने कंपटीशन करने के लिए मैं मान लीजिए एक बड़ा कंपनी हूँ मैं कुछ कारोबार करता हूँ अगर बैंक भी वही कारोबार मेरे साथ करने लग मेरे साथ कंपटीशन में करने लग जाए इसका मतलब मेरा जितना खबर है वैसे भी उसके उसके पास होगा। तो ये गलत होगा। इसीलिए रेगुलेटरी बैरियर्स है कि आप अगर ये काम करते हो तो वो काम नहीं कर सकते हो। फेसबुक के पास ऐसी कोई जो है बैरियर होगा नहीं। तो इसीलिए जो कंपनी अपना प्राइवेट हमारा और आपका प्राइवेसी उस पर जो वो खेल रहे हैं इस वक्त क्योंकि उसका पैसा सिर्फ़ हमारे प्राइवेसी वायलेट करके एक तरह से या तो हमारे खबर हमारे डेटा बेच के एडवर्टाइजर्स को जो पैसा बना रहे हैं उसके हाथ पे ये सब चला जाना ये तो वैसे भी एक परस्पर विरोधी बात हो जाती है क्योंकि फेसबुक जिस तरह से हमें जानता है वो खबर अगर वो अपने पैसे के लिए इस्तेमाल करे अलग बात है। हमारे साथ कंपटीशन करने के लिए अगर इस्तेमाल करेंगे तो ये बहुत ही बड़ी एक अलग बात होगी। दूसरी बात फेसबुक जब कहता है कि हम तो एक्सक्लूडेड जो है उनको इंक्लूड करना चाहते हैं हम तो फ्री बेसिक्स टाइप पे भी दे, देख सके देख चुके हैं कि ये तो बकवास है। उनका बेसिक उद्देश्य कैसा हम ज़्यादा पैसा रोज़गार रोज़गार करें ये है। और ये जो एक्सक्लूजन्स को इंक्लूड करने की जो बात है ये तो सिर्फ़ बेचने के लिए अपने आप को और सक्सेसफुली बेचने के लिए लोगों को अपने साथ जोड़ने के लिए है। और उनका इरादा ही है इन सबको इकट्ठा करके सरकारों के खिलाफ लड़ाना ताकि उन पर कोई रेगुलेटरी बंदिश ना हो अमरीकी बंदिश के अलावा।
शुक्रिया प्रबीर हमसे से बात करने के लिए। डिजिटल दुनिया में बहुत कुछ ऐसा चल रहा है जिसकी जानकारी बहुत कम लोगों को है। लिब्रा जैसी बातें आती हैं, समझना हो तो विशेषज्ञों से बात कीजिए। बहुत आगे क्या होगा इस पे जानने के लिए आप देखते रहिए न्यूज़ क्लिक। शुक्रिया।